दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel पर। इस वाली वीडियो में हम बात करने वाले हैं instagram से रिलेटेड प्रॉब्लम के सॉल्यूशन पर। दोस्तों, अगर आप instagram यूज करते हैं, instagram पर अगर आप messenger सेक्शन के अंदर जाते हैं और वहां पर आपको आपका कोई भी फ्रेंड ऑनलाइन देखने को नहीं मिलता है, आपको ये प्रॉब्लम बार-बार आ रही है, आपने काफ़ी ट्राई कर लिए हैं, आपको इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन भी नहीं मिल रहा है, तो ये वीडियो काफ़ी छोटी होने वाली है। इसके अंदर मैं आपको एक सिंपल सा सोल्यूशन बताने वाला हूँ। सिर्फ एक ही सेटिंग करोगे तो आपकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन हो जाएगा। गाइस, ज़्यादा समय नहीं गवाते हुए स्टार्ट करते हैं वीडियो को और आपको बताते हैं किस तरह से आपको ये प्रॉब्लम शॉर्ट आउट करनी है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ बेल आइकन को प्रेस करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं वीडियो में आगे की तरफ। आपको सबसे पहले अपने instagram एप्लीकेशन को ओपन करना है और नीचे की तरफ जो प्रोफाइल आइकन शो होता है आपको इस पर क्लिक करना है। जिसके बाद इस तरह का एक नया पेज ओपन होगा। आपको राइट साइड में कॉर्नर पर तीन लाइंस देखने को मिलेगी, आपको इन पर क्लिक करना है। तो इस तरह से सेटिंग वाला ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर आ जाने के बाद दोस्तों आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है, करते जाना है। जो मैसेजेज वाला ऑप्शन है जहाँ पर आपको देखने को मिलेगा मैसेजेज एंड स्टोरी रिप्लाईज, आपको इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ एक ऑप्शन दिया गया है शो एक्टिविटी स्टेटस, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं आपको यहाँ पर चेक कर लेना है जो शो एक्टिविटी स्टेटस के सामने जो ये वाला ऑप्शन अगर ये डिसेबल है तो आपको इसको इनेबल कर लेना है। अब दोस्तों मैं ये आपको क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि गाइज अगर आपने इसको डिसेबल कर रखा है, अगर आपने एक्टिविटी स्टेटस को हाइड कर रखा है तो गाइज सामने वाले बंदा जो भी ऑनलाइन होगा उसका भी आपको पता नहीं चल पाएगा कि वो बंदा कब ऑनलाइन था या ऑनलाइन है या नहीं है। तो गाइज इसी तरह से अगर हम इस वाले ऑप्शन को इनेबल कर लेते हैं तो हमारे एक्टिविटी स्टेटस का सामने वाले बंदे को पता चल जाता है और सामने वाले बंदे के एक्टिविटी स्टेटस का हमें पता चल जाता है। तो गाइज हमें इसको इनेबल कर देना है। बस दोस्तों आपको जस्ट इतनी ही सेटिंग करनी है और उसके बाद आपको बैक आ जाना है। बैक आ जाने के बाद दोस्तों आपके अकाउंट पर जितने भी बंदे अगर एक्टिव होंगे, ऑनलाइन होंगे तो वो आपको शो हो जाएंगे। तो इस तरह से जो आपकी प्रॉब्लम है इसका सॉल्यूशन हो जाता है। तो दोस्तों आज वाली ये वीडियो आपको कैसी लगी जरूर बताइएगा, प्यारा सा कमेंट करिएगा, प्रॉब्लम सॉल्व होती है तो वीडियो को शेयर करिएगा। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए bye bye friends, love you all, take care.